राम राम सारी बाना ना चोड़के आपका अपने चैनल कल्चर फैब्री की सार में आपका स्वागत है उमीद सारी बेबे राजी खुसी होगी आज भी सारी बाना खातर स्ट्रिचिंग की वीडियो लेके आया हूं तो भी सारी बान जमा कोरते देखें और जो बान भी खुद हैं और जिस बैन को हमारे यहां स्टिच करवाने हों वह हमें कुलियर करवा सकते हैं एड्रस है हमारा 713 हाउस नंबर नवदीब कलोने राजगर रोडी साल तो आप हमें कुलियर करवा के और स्टिच यहां करवा सकते हैं आपको अपना साइज बेजना पड़े तो आज रखाएवी स्लीव्स का काम है इस पे मिर्र की लेश लगी है और गले पर पाइपिंग के साथ हमने मिर्र की लेस causal धी फरंट वैके बीन के साथ बनारे हमने ये वावे लटकन जो है मीरल वरक वाले फैब्रिक के उन पम यहें उसे बनाना जाएगी बिल्कुल हैवी से हैवी इसका दुबट्ट आ रहेगा तो जिस भी बैन को यह रैडी करवाना हूं अपना करवा सकते हैं नेक्स सूट जो है अपना वो है प्योर नैचुरल क्रेव का सूट है और यह देखो कितना प्यारा यह स्टेच हुआ है यह काम इसके घेरे के उपर है और बैक गला इसका हमने थोड़ा सा डीप दिया है पूरे सूट में सिक्विंस का छिटगाव है और यह इसकी हमारी रखी है कौने तक की फरंट बैक गले में पेस्टिंग के साथ बैक गला थोड़ा सा डीप दिया है ताकि गला फैल लेना बिल्कुल भी तो आप इस तरह का भी सूट अपना स्टेच करवा तो नेक्स सूट जो है अपना येलो कलर का सूट है और दो लंबी बेल वाला यह अ अपना यह वहन है सेक्टर 16-17 मीनू मोर तो इनका सूट हमने यह रेडी करवाया है सबसे पहले जो है हमने यह फैब्रिक था ओनली पूरा पांच मिटर ओल ओवर सूट था यह तो हमने इसकी बोटम अलग से डाई करवाई लिए पूरा का पूरा पांच मिटर फैब्रिक हम अलग से इसके डाई करवाई है और इसकी लेस भी हमने डाई करवाई है ठीक है बोटम हमने इसके डाई करवा दी पूरा पांच मिटर जो फैब्रिक था वह पूरा हमने शर्ट के साथ ले लिया है शर्ट में और फुल हैवी घेर का हमने इस भेहन का अनारकली रेडी करा है गले पे जो है हमने जो pen का fabric था उसी में से बचा के जो है हमने गले पे piping और ये लुपी दी है एक बार आप द्यान से देखें ठीक है काम की finishing देखें और बाजू पे और घेरे पे हमने ये cotton वाली lace जो है वो dye करवा के बाजू और घेरे पे सूटके cotton वाली हमने lace दे है और back में हमने दिये है ये लटकन चीक है back में हमने ये लटकन दिये है बहुती प्यारे बहुती सुंदर mirror वरक के साथ के इसके लटकन है full heavy काम है सारा का सारा front गले में हमने piping देके लूपी का design दिया है back गला हमने बिल्कुल थोड़ा सा deep रखा है और pasting के साथ हमने ये काम गिया है lace और mirror के ये हमने इनके लटकन रेड़ी करी है डोरी लगा के बहुती प्यारा इनका ये जो है अनारकली सुट स्टिच हुआ है और इसके साथ हमने दी है pant के front में belt है back में elastic है दो pocket के साथ हमने बहुती प्यारी इनकी पैंट रेड़ी करी है और ये दुपट्टा भी इनका बिल्कुल लटकन में भी है तो ये हमने दुपट्टा रेड़ी करा है लेस्ट डाइक तो ये इनका सूट था वह की प्यारा इनका सिंपल सूट आप किस तरह से डिजाइनर करवा सकते हैं वह आप देख सकते हैं आज नेक्स्ट सुट जो है हमारा यह है प्रिंटड शिफोन फैब्रिक में और ये सूट हमारे बिल्कुल खास और पर्मानेंट कस्टमर का कि जी रखा है मेरी मम्मी का इस उठीए तो ये कि यस टीच करा है हमने अभी ह pare pec में फैब्रीक लेक रखा उने करा हालए कि स्ठीचिंग का उन्हीं अब यह स्टीच हो के आया है फॉरएंड गले में जो हैह हमने डबल इस तरह से करके यह डिजाइनिंघ दी हैं लेस की यही designing हमने बाजो पे दी है विल्कुल लेस की और front और back लेटे पे front और back लेक दौनों धेरे पर आंप दूर्ब ऐ लेस दे के यह design रेडि करा है बिल्कोल similar हमने पतिवेला इसकी सलवार रेडि करी है ठीक है अधो बहुत ही प्यारा full lining का सूट है तो जिस भी भेन को अपना ये स्टिच करवाना हो इस टाइब से कोई भी प्रिंटेड सूट आपको अपना स्टिच करवाते हैं कि नेक्स्ट सूट जो है अपना वो है हमारा ओर्गेंजा का कलमकारी का सूट है और इसका अगर एक किसी भेन को लेना हो तो सिंगल पीस का बचा वग आए ये प्रेंट और बैक घेरे के उपर ये बनारसी हमारा है वी बॉरडर है और इसी बॉर्डर में सी जो बचा स्लीव्ज पर दिया है और वही प्रटर्ट क्रापटे क्लराaben का दुपट्टा रहेका और प्लेट का कॉंट्रास्ट में कमीज है अठाइस्टो रुपे सूट का रेट है नेक्ट सूट जो है अपना वह है प्यूर टसर सिल्का यह भी मेरी मम्मी ने बहुत टाइम पहले मेरे पास यह फैब्रिक आया था तो लेकर रखा हुआ था तो यह अब स्टिच होके आया है तो मैं सोचा एक बार आपको दिखा तो बिल्कुल प्लेन सिंपल सोबर स्टिच करवाया है ना कोई पाइपिंग ना कुछ और बोटम रहेगी इसकी प्यूर शेंटून की बिल्कुल प्लेन और अब यह फैब्रिक है नहीं बिल्कुल खतम हो चुका है तो काफी टाइम पहले क यह जो फैब्रिक थे मम्मी ने लेके रखे तो यह अपने अब भी स्टिच करवाएं है नेक्स्ट सूट जो है यह मेरी नानी लेके आए थी मेरी मम्मी के लिए और यह हमने बहुत ही सुन्दर तरीके से जो है इसको रैडी किया है बहुत ही प्यारा कोटन का सूट है माजू पर हमने यह वाले जो है लेस दी है और बिल्कुल सिंपल प्लेन नोर्मल जो है अपनी पटियाला सलवार रेडी करी है बहुत ही प्यारी तो जिस भी भेन को इस टाइब के कोटन के सूट अपने थोड़े से डिजाइनर वे में बनवाने हो सिंपल सूट यह बिना ल जो है वह हमारे बुटिक का ही रेडी किया हुआ सूट है बहुत ही प्यारा प्योर मसलीन फैब्रिक में सूट है और यह वह अपने थोड़ी पाइपिंग दी है यह आएगा हमारी चेस्ट के उपर अपने फ़रंट गले के नीचे तो इसके नीचे भी बिल्कुल नोर्मल फ प्योर मसलीन की सलवार है और यह रहेगा हमारा सूट जिसवे बहन को इस टाइप का सूट रेडी करवाना हो अपना करवा सकते हैं नेक्स्ट सूट है यह कस्टमर है हमारी अर्पनी स्टेट से दीपा सहरावत उनका यह सूट है और इस सूट में इन दोनों बहनों ने अप आपना रेडी करवाया और इनकी बहन निजो है इंगलिस कर पे अपना करवाया है तो जिसको भी यह पसंद हो आप इस कर दर भी आपना रेडी करवासिव के अब होट है इस प्यारा बहुत बढ़िया और बहुत सुंदर काम है पूरा फिनिशिंग के साथ दो लंबी बेल है और बाजू पे इसका काम है प्योर ओर्गेंजा इन्होंने फैब्रिक लिए है नेक्स्ट सूट है अपना सिल्वर जो फैब्रिक आया था मेरे पास यह प्योर का वही फैब्रिक में काफी टाइम पहले इनों में अपना लेकी रखा हुआ था यह वैन है हांसी से और फुल लाइनिंग की इनकी सलवार है फुल लाइनिंग का इनका कमी जब बहुत ही प्यारा इनका सूट स्टिच यह संस्पेक्टर है क्या आदर और एनका कमीज रेडी हुआ है इनका कमीज रेडी हुआ है तो इनOOOO कमीज और शराबी के साथ शाफ एक और प्योड चाण्टोन की नहादट आइडिया लगाया कि नोर्मल जो है वो कमेज है बिल्कुल इसका और इसके साथ इनोंने एक पैंट भी रेडी करवा लिया तो दोनों इनका अगर कहीं भी बहार डाल के जाना हो तो यह डाल सकते और किसी फंक्शन में अपना सरारा भी डाल सकते हैं तो जिस भी भेन को इस ट पसंद हो जो आपको रेडी करवाना हुगा आपको अपना करवा सकते हैं नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और भी अच्छा और बढ़ियां क्लेक्शन लेके तब तक के लिए सारे बाना हिना जोड़के राम राम